प्रवा में प्रोग्रामिंग करने के लिए आपके पास सिस्टम में आपका एरिटर्स होना चाहिए different types of editors available है तो जो सबसे ज़्यादा trending editor है जिस पे आज हम focus करेंगे इसको download कैसे किया जाता है, कैसे इसको install किया जाता है, इसके साथ और क्या क्या चीज़ download करना होगा path कैसे set करेंगे ताकि आपके लिए इसमें coding करना बहुत असान हो जाए ठीक है वैसे बहुत सारे editors available आप किसी भी editor में काम कर सकते हैं बट जो आपको करना है VS Code जो कि VS Code एक ऐसा platform है जहां पर आप different languages के extension को उसमें install करके आप programming कर सकते हैं ठीक है तो अगर आप beginners है Java अभी आपने शुरू किया है तो आपके लिए वीडियो बहुत special होने वाला है वीडियो को पुरावाज कीजिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा और कैसे इसको install करते हैं उसको भी देखिएगा ठीक है तो install करने के पहले डाउनलोड करने के पहले पहले मैं आपको बता दू VS Code क्या होता है तो definition पे देखेंगे VS Code that is Visual Studio Code होता है जिसको हम लोग क्या कहते है VS Code कहते है Is a source code editor developed by Microsoft for Windows, Linux and Mac OS यानि ये किसके दोबरा develop किया गया Microsoft के दोबरा Windows के लिए Linux के लिए और Mac OS के लिए ठीक है Features इसमें क्या के इंक्लूड है Support for debugging है Sendex, highlighting है Intelligent code है Completion है Snippets है Code refactoring है And embedded JIT है Users can change the Theme keyboard shortcuts Preferences and install extension that add functionality यानि VS Code में Users अपने से बहुत सारे extensions जिस language में करना उसकी extension को वो install कर सकता है Keyboard की जो Shortcuts को change कर सकता है Claire उसको change कर सकता है सारे मतलब Theme को, Environment को change कर सकता है ठीक है So Visual Code was Ranked the most popular developer environment tool अब अभी भी जो है ये बहुत trending में है Maximum student जो college के student है वो VS Code में ही programming करते है जो कि ये multi platform है open source है कोई भी programming इसमें आप कर सकते हैं आपको क्या करना है आपको इसका extension को install करना है तो ये basic brief में हमने आपको बता है VS Code क्या होता है अब चलते है VS Code को install और download करने के क्या process है तो इसको हमने step में categorize किया गया है अगर मैं यहाँ पे कहूं step 1 में इसको थोड़ा मैं बढ़ा कर देता हूँ step 1 में सबसे पहले आपको क्या करना है download करना है चुकि ये free में download होता है download करना है आपको VS Code पहला step है ठीक है दूसरे step पे अगर हम focus करते हैं दूसरे step पे download के बाद इसको क्या करना है install करना है ये भी बहुत simple process है install करना है तीसरा process पे क्या करेंगे तीसरा step में क्या करेंगे download download यहाँ पे करेंगे हम JDK यानि कि Java Development Kit को हम download करेंगे ये होगी आप चौथा step में क्या करना है चौथा step में JDK को install करना है install JDK ठीक है पाँचवाय स्टेप में क्या करना है, पाँचवाय स्टेप में हमें क्या करना है, आपिन करना है VS Code को after installation, यह install होगा तो VS Code को open करना है, step 6 में क्या करना है step 6 में आपने करना है install extension अभी मैं करके दिखाऊंगा extensions of java ठीक है न ये install करना है step 6 में और 7 step में क्या करना है step 7 में आपने करना है jdk का path set करना है set path of jdk ठीक है तो इसको भी मैं करके आपको दिखाऊंगा कैसे set किया जाता है set path of jdk ठीक है ये होगी और step 8 में क्या करना है आपको programming करना है ठीक है तो एक sample program करके भी मैं दिखाऊंगा programming right so these are some steps how to download vs code install vs code download jdk install jdk और उसके बाद further कुछ steps है इसको आपको follow करना है बहुत सारे students इसको installation करने में download करने में problem में interrupt हो जाते हैं और नहीं हो पाता तो छोड़ देते हैं बट आप अगर इसको step by step देखेगा तो आपके लिए को भी परिशानी नहीं होने वाली ठीक है तो चलिए सबसे पहले download करने के लिए कहा जाना पड़ता है Chrome में जाना पड़ता है तो Chrome में आपको क्या करना है यहाँ पर जैसे Google आपको खुला है आपने यहाँ पर करना है download download vs code vs code यह आपने download करना ठीक है आपने यह download करना download vs code तो यह सबसे पहले आप यहाँ इसको click किजिएगा तो यह चीज जैसे हुआ सबसे पहला जो screen आप देख रहे हैं सबसे पहला screen download visual code तो यहाँ पे आप click करेंगे ठीक है? यहाँ पे click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे windows है यहाँ पे आप देखेंगे windows है linux है mac है ठीक है तो आपने क्या करना है अभी यह open हो रहा है यहाँ windows पे click कर देना है ठीक है? windows पे click करना है और यहाँ पे जैसे windows पे आपने click किया है तो आप देखें यह automatic जो है यहाँ पे download लेना शुरू कर दिया है अगर यहाँ पे देखेंगे तो यह VS code यहाँ पे download लेना शुरू कर दिया अगर download नहीं होगा तो आप manually यहाँ पे download यहाँ पे click करेंगे तो VS code download यहाँ से शुरू हो जाएगा तो यह download लेना शुरू हो चुका है ठीक है? तो थड़ा wait कर लेते हैं यह download होने ही चला है अब download होने के बाद जैसे यहाँ पे download हो जाएगा तो हम इसकी जो है source पे चले जाएगे जहाँ पी यह download हुआ है तो मैं यहाँ पे source पे आगिया यहाँ पे आप देखेंगे यह download हो गया है VS code ठीक है? अब यहाँ पे क्या करना है? इसको double click करके open करना है और क्या करना है इसको install करना system में ठीक है जैसे double click किज़ेगा तो यहाँ पे एक windows खुलेगा आप में आपसे कुछ information लेगा यहाँ पे और information देने के बाद फिर यह installation शुरू हो जाएगा ठीक है बट यहाँ पे मैं install नहीं करूँगा चुकि already मेरे में installed है तो मैं यहाँ से back हो जाता हूँ और आपने कुछ नहीं करें install करके आप जाएगे और वहाँ पे install ले लेगा बैसरे follow किज़ेगा तो यह पहला step आपका यहाँ complete हुआ पहला और दूसरा download हो गया और दूसरा क्या होगा install हो रहा या हो जाएगा ठीक है तीसरा step में क्या करेंगे हम लोग JDK करेंगे ठीक है तो यहाँ पर type कीज़ेगा आप download JDK download JDK ठीक है तो enterprise कीज़ेगा जो सबसे पहले आएगा उसी पे जाएगे java downloads और एकल पे जाएगे और यहाँ पर जो सबसे latest version आएगा वो आपको दिखेगा यहाँ पर थोड़ा wait कर लेते हैं यहाँ देखें यहाँ पर Linux है Mac OS विंडोस तो विंडोस पर क्लिक करेंगे आप देख रहे हैं हमारे mouse पर focus कीज़ेगा तो यहाँ पर जाएगे तो विंडोस में आपने यह वाले install करना है जो X64 MSI installer है यह वाले install करना ठीक है download करना सारी जैसे आप download पर क्लिक कीज़ेगा यहाँ पर आपका downloading शुरू हो जाएगा और जैसे downloading शुरू हो जाएगा तो फिर आप वहाँ पर चले जाएगे जहाँ पर download होगा और वहाँ से आप double click करके install करना शुरू कर देंगे यह भी मैं नहीं करूँगा चोकि मेरे system में already install है यहाँ पे तो हमारे system में आपका जो है JDK भी install है VS code भी install है total चीज इस install है हमने आपको बताया है कहां से open करना है कैसे install करना है इनके से अगर कोई problem होता है इनके installation में तो आप मुझे जरूर comment करके पुछिए बताये मुझे क्या problem हो रहा है मैं वहाँ पर उस problem को दूर करने के कोशिश करूँगा ठीक है तो चुकि मेरे system में तो installed है तो मैं install नहीं करूँगा download करके मैं बाद में यहां से हटा दूँगा चुकि double double रखने से सही नहीं है यहां पर यहां पर अब मैं इसको close कर देता हूँ यहां पर यह finish हो गया step आपका यानि अगर आप इस step पर focus किजएगा कि download vs code होगया install होगया download jdk होगया install होगया अब हमें क्या करना है vs code को install करने के बाद open करना vs code हमारा install होगया अब इसको open करना है तो इसको मैं सारे को minimize करता हूँ आप देखेंगे vs code का आपका icon desktop इस तरीके से बन जाएग installation होने के बाद जैसे हाँ पर हमारा जो mouse move कर रहा इसको double click करेंगे ठीक है double click करने के बाद जैसे आपका vs code यहाँ पर open होता है चुकि मेरे पास तो already अच्छे ठीक है मैं नए है open कर देता हूँ यहाँ पर यह होगया आपका open होगया ठीक है अब open करने के बाद क्या करना आपका इस तरीके का सबसे पहला आपका खूलेगा तो यहाँ पर क्या करना इस extension पर आपको click करना है extension पर जैसे आप click किजएगा तो यहाँ पर एक search box आएगा search box पर मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ search box पर यह शादी ही रहेगा ठीक है मैं इस तरीके से कर देता हूँ search box पर आपको यहाँ पर type करना है extension extension यह आपका net connect होना चाहिए ठीक है न extension sorry spelling mistake है यहाँ पर extension यहाँ पर रहेगा तो आपने क्या करना है यहाँ पर extension यहाँ पर देखें तो आपका जो extension इस्टॉल हो जाएगा जैसे extension इस्टॉल हो जाता है आप सारे वियोस कोड को बंद कर देंगे ठीक है बंद करने के बाद फिर आप यहाँ पर आएगे जहाँ पर आपका JDK इस्टॉल है तो यहाँ पर आप ऑपन करते हैं suppose यहाँ पर मैं open किया इसको जहाँ पर install है हमारा JDK मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर C drive में जाता हूँ यहाँ पर हमारा program files में है और यहाँ पर जो Java है यहाँ पर Java गया जो JDK का latest version 21 यह इस्टॉल गया तो मैंने इसको click किया बिन पिया ठीक है अब यहाँ से यहाँ पूरा आप देखेंगे कि यहाँ पूरा path है यहाँ पर यहाँ सब देखने देशिए इसको क्या करेंगे इसको click करके यहाँ पर copy करनेंगे path को ठीक है हमने copy किया path को path को copy करने के बाद फिर यहाँ पर आप search box में आएंगे stop में यहाँ पर आप इन्वार्मेंट पर इसको click करने यहाँ पर type करते हैं ठीक है यहाँ पर जैसे आप press की जग यहाँ पर edit environment variables आगा इस पर click करते हैं जैसे click करेंगे एक windows खुलेगा वेड़ोस खुलने के बाद आपने क्या करना है यहाँ पर path पर click करना है यहाँ पर नहीं एक काम करते हैं यहाँ पर आते हैं environment पर जाते हैं और यहाँ पर हम edit the system environment पर करेंगे ठीक है यहाँ पर environment variables पर click किजिए जैसे click किजेगा यहाँ पर path पर click किजिए path पर click करने के बाद आप edit पर click किजेगा new पे click करने के बाद यहाँ पे क्या करना आपने paste कर देना जो आपने अभी code को copy किया था वहां से bean का यहाँ पे आपने paste कर देना है तो अलड़ी हमारे पास open है, यहाँ पे VS Code, VS Code में क्या करना है, एक और step में बिता देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे तो programming लिखा होगा, खैर, आपने क्या करना है, इस पे click करना है, यह देखे, यहाँ पे आपने click किया, click करने के बाद, जैसे यहाँ पे आएगा, यह वाला देखे, आप program को select करेंगे, और यह वाला एक आइकन पे click करेंगे, जैसे click करेंगे, तो यहाँ पे file का नाम आगेगा, तो suppose हमने यहाँ पे file का नाम दे दिया, यहाँ पे first.java, ठीक है, तो यह जैसे click करेंगे, तो हमारा यह वाला windows open होगा, यहाँ पे आप देखे, first.java कर program आगे यहाँ पे, आपने क्या करना, programming, जो भी करेंगे, आप यहाँ पे इसका, आपको सारा coding मिलेगा, ठीक है, तो फिलाल मैं इसको बंद कर देता हूँ यहाँ पे, जो यहाँ पे already coding है, यहाँ पे मैं उसी पे देखाता हूँ, जैसे programming कर करने का क्या, सबसे starting purpose क्या है, class लिखना है, class का एक नाम देना, test है, और एक public static void main string ARG से आपने लिखना है, यह सारी चीज़े, और हम क्या करें, इस program के माधिया, हम से सिर्फ एक line को print करें, लिखने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे click करेंगे, यहाँ आपका run जावा है, या इधर से भी आप देखें यहाँ पे, नीचे में आपका जो message था, वो यहाँ पे welcome, आपका यहाँ पे show हुआ, यह welcome हमने print करना था, जैसे हमने welcome लिया, यहाँ प्रिंट करना था, तो यह पहला program था, अब जब आपका सारा path set हो गया, सारे software download install हो गये, तो अब आपने क्या करना, जितने भी programs आपको ब बहतर result मिलने वाला है, तो I hope कि आपको इसारे step समझ में आया है, कैसे हमने install किया, कैसे हमने इसको increase किया, अच्छा आपका जब first time install करेंगे, तो आपका text बहुत छोटा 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 दिखेगा, इसको बढ़ा करने के लिए क्या करना हो, आप file में जाएंगे, आप file में ज रखना, जैसे आपने suppose आपको 14 करना है, ठीक है, 14 करने के बाद आप यहां से कुछ नहीं करना हर जाईए, तो आपका already छोटा हो गया, इतना छोटा सही नहीं है, आपने क्या करना है, आपने file पे click करना, preference में जाना है, setting में जाना है, और setting में जाने के बाद फिर यहां पे ह हम चुकि 22 रखे हैं, आप 23, 4 जितना रखना रख सकते हैं, 22 रखना, ओके वगरा कहीं नहीं करना, आपको इसको close कर देना, तो automatically यह बड़ा हो जाएगा, ठीक है, तो I hope कि यह वीडियो आपको समझ में आया होगा, अच्छा भी लगा होगा, अब जो है next video में आपको हम programming ब